देश में क्रोना वैक्सीन खुले करके इन सकार अपनी रणीती को अधिक धार देने पर विचार कर रही है। ये सिंगल डोस को मज़ूरी दी जाए या नहीं। प्लेटा का अगस्त के आसपास विचलेशन किये जाने के उम्मीद जताई जा रही है। रिपोर्ट में National Technical Advisory Group on Immunization के तहत COVID Working Group के अध्यक्ष डॉक्टर एंड के अरोडा के हवाले से बताया गया है कि एक प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है यहां क्लिनिकल डेटा, वैक्सीन डेटा और समगर रोग डेटा के तीन सेट को एक साथ लाया जाएगा। इसके आधार पर हम वैक्सीन की प्रभावशीलता, पुना संक्रमन और रुजानों को देखेंगे। आरोडा ने बताया कि मार्ज अप्रेल में क्रोणा वैक्सीन की प्रभावशीलता की स्टडी करने की आवशक्ता पर विचार विमर श्रू हुआ था। क्रोणा वाइरस और क्रोणा वैक्सीन से जुड़ी हर महात्पूर्ण खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।